एक दो चीजे मैं आपसे कहना चाहता हूँ और ये ये राजनेतिक बात नहीं ये नाशनल सेक्यूरिटी का क्वेस्चिन है इस देश को इस जवाब का सवाल देना ही पड़ेगा और मैं हरान हुई कोई सवाल का जवाब तो मैं दे सकता हूँ लेकिन जवाब का सवाल मैं कैसे दें कि भूब लोगों ने लदाख लेकरगिल के जिक्र किया लेकिन मैं ज़नना चाहता हूँ क्या वाकिव लदाख जानते हैं ये लोग आज तक बीते एकातर साल सेवन डेकेश लदाख को बिल्कुल अपना या नहीं बिल्कुल भैंके रखा वहाँ पे और वक्ता वे दिया वक्ता वे दिया इसी सदन में वो वो जमीन है का टुगड़ा है जहां पे एक तिनका का गास नहीं उटते है क्या लदाख के विशेश संस्क्रिटी को जानते हैं क्या लदाख के बाशा को जानते हैं क्या लदाख के रहन सहन खान पान वहां पे वहां के जोग्रेफिकल कंडिशन क्लाइमिटिक कंडिशन जो दुर्गम शेतर है क्या वो जानते हैं या खाली किताबे पाड़ के बोल रहे हैं अच्यक्स महुद्या लदाख में पिछले 71 येर यूटी के लिए संगर्श किया हम भारत देश के अटूट अंग बनना चाहते हैं 1948 में चार तरिक को पहला जब बन लदाख गुदिश एसोसियेशन के तब के प्रिजिडेंट ने पंडिश जवाला नेरु जी को दिया सा तब के प्रदान मंत्री जी को कहा कि लदाख को या तो आप सेंट्रली अद्मिनिस एसो कुछ बनाएए या नेफा टाइब बनाएए या इस पंड़ाप के साथ राखिए लेकिन किसी भी कंडिशन में हमें कश्मीर के साथ मत रखिए यह हमने कहा था लेकिन जीन का सरकासा उन्होंने हमारे सुनवाई नहीं किया जानने के कोशिश तक नहीं किया और कश्मीर के नीचे आज तक हमारा डिवलोप्मेंट हमारा पॉलिटिकल एस्पिरेशन हमारा पहचान हमारा भाशा लुप अगर हुआ है तो ये आर्टिकल 370 और कॉंग्रेस पार्टी जीमेवार नहीं किया जर्टिकल प्सक्णल